संभवे गुरुवे नमः, संभवे गुरुवे नमः। देवा ही देव महादेव के चरणों में प्रणाम करती हूँ, मेरी प्रणाम का स्वीकार है। शक्ति स्वरूपा लीलम दीदी के चरणों में प्रणाम करती हूँ, मेरी प्रणाम का स्वीकार है। हरिनारायण भैया को चरणों में प्रणाम करती हूँ, मेरी प्रणाम का स्वीकार है। पहला सूत्र दया मांगते हैं कि हे शिव, आप मेरे गुरु हो, मैं आपका शिव शिष्य हूँ, मुझ पर दया कर दीजिए सरकार। आपका सिवा दया करने वाला जगत में कोई नहीं है महादेव, दया कर दीजिए। और पहला सूत्र में कहते हैं कि हे शिव, आप मेरे गुरु हो, मैं शिष्य हूँ, मुझ पर दया कर दीजिए। दूसरा में किसी अनजान व्यक्ति से चर्चा बतलाते हैं। तीसरा में एक सौ आठ बार नमः शिवाय से जाप करते हैं। मनमाला हो या रुद्राक्ष माला, मन ही मन दया मांगते हैं। तो चर्चा को ओर चलेंगे। तो देखिए, एक राजा साहेब था, एक, एक राजा साहेब था, उनको बहुत पैसा कौड़ी था, बहुत घमंड थे, बहुत पैसा था। राजा होने से नहीं होता है और घमंड करने से नहीं होता है। पैसा लाखे हो मगर महादेव की शरण पकड़ना चाहिए था। तो राजा साहेब था, उनको ना घमंड इतना था कि वो घमंड से सब दीदी सब शिव चर्चा करते थे, तो घमंड से क्या कर दिए, दूरे पर मंदिर बनवा लिए। और दूरा पर मंदिर बनवाए तो क्या किए, दूरा पर मंदिर बनवाए तो मंदिर बनवाए मगर एको दिन पूजा नहीं किए मंदिर में। नौकर था, नौकर था तो वो क्या कहे, नौकर वो सब दिन के सब दिन पूजा कर रहा था। आई राजा साहब को तो पैसा का ज़्यादा औकात था, पैसे के में भूल गए और नहीं जा कर के उनको बाबा को एको दिन अगरबत्ती नहीं बारे, नहीं बारे तो ये पहले ये मर गया, नौकर मर गया था। तो मारा तो नौकर मर गया तो उनको ना बहुत झूला उला लागू के ऊपर जा रहा था, बहुत अच्छा बाजा उजा बज उज के ऊपर में गया भगवान घर। उसको बाद फिर राजा साहब रह गए, तो राजा साहब रह गए तो कहें रहते रहते वो भी मर गए, राजा साहब मर गए। तो राजा साहब मरे तो कांटा कुसा जन्ने था मारे, माने कि जहाँ तहाँ बउआते उआते ऊपर में गए। ऊपर में गए तो राजा साहब और नौकर दोनों खड़ा हुआ। तो बाबा को कहते हैं महादेव के ऊपर में ही जाकर के सारा फैसला होता है, कौन गलत कर रहा है कौन सही कर रहा है, सब ऊपर में जाकर के ही होगा। तो बाबा को कहें राजा साहब कि बाबा बताइए, हम इतना बड़का काम किए जो आपका मंदिर बनवा दिए हम दरवाज़ा पर आए, और वो नौकर को हम आपके पूजा करवाए, बताइए हमको कांटा कुसा माहे आने दिए। तो इनको देखिए सोना का झूला बना करके इनको ऊपर बोला है, बताइए क्या खूबी था। बाबा कहें कि ए बहुदा, तुम तो इतना बड़का गलती किया, इतना घमंड था, तुम है ना सब मंदिर बनवा दिया घमंड से, आई बेचारा पुण्य किया पूजा किया तो इन्हीं को ना स्वर्ग मिलेगा, तुमको तो पाप मिलबे ना करेगा। तो इसी तरह आप लोग भी दीदी घमंड नहीं कीजिए, गुरु का चर्चा कीजिए, बहुत अच्छा होगा। गुरु को कार्यक्रम जो भी होगा आगे बढ़ाइए तो बढ़िया होगा।